जैसा कि आज संडे का डबल हेडर मुकाबला होने वाला है, पहला है मुंबई और कोलकाता के बीच में, तो दूसरा है गुजरात और राजस्थान के बीच में। तो आज मुंबई और कोलकाता के बीच में जो मुकाबला है, इसमें कौन कौन से प्लेयर हमारे लिए बेस्ट पिक होंगे, कैसे यहाँ का पिच रिपोर्ट होगा, ये ग्राउंड कैसा खेलता है, वेन्यू कैसा है और यहाँ पे कौन कौन से खिलाड़ी बेहतर कर सकते हैं, स्पिनर्स के लिए बेस्ट होगा या फिर पेसर्स के लिए बेस्ट होगा और कौन कौन से बैट्समैन यहाँ पे रन बना पाएंगे, तो जानेंगे सब कुछ यहाँ पे आज की इस वीडियो में। तो वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखिएगा ताकि पूरा डिटेल आप लोग जान पाओ और सब कुछ ऐसे समझ के अपना यहाँ पे टीम बना पाओ। अदरवाइज़ आप लोग मेरे टीम से खेलना चाहते हो तो मेरे टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप लोग उसे ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ पर आपको टीम मिल जाता है मैच स्टार्ट होने से दस मिनट पहले। बाकी हम लोग यहाँ पे साढ़े छः बजे लाइव जुड़ जाते हैं, तो आप लोग भी जुड़ जाइएगा हमारे साथ। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन आप तक चला जाएगा। तो चलिए अब जानते हैं यहाँ पे कौन कौन से प्लेयर आज के लिए हम लोग के लिए बेस्ट हो सकते हैं। तो मुंबई वर्सेस केकेआर का इस सीजन का बाईसवां मैच होने वाला है आईपीएल का, और ये जो मैच होने वाला है इसका वेन्यू है वानखेड़े स्टेडियम मुंबई। अब यहाँ पे मुंबई के जो रिसेंट मैच हुए हैं इस वेन्यू पे, उसका अगर रिकॉर्ड देखें हम लोग तो मुंबई का हुआ था 157 पे आठ बीस ओवर में, जहाँ पे एक सौ उनसठ रन बना के सी एस के जो है उन्नीसवां ओवर में चेज कर गई थी। वही इंडिया का और श्रीलंका का मैच हुआ था, जिसमें से इंडिया बनाई थी एक सौ बासठ रन और श्रीलंका को 160 पे ऑल आउट कर दिया था। उसके बाद बात करें हैदराबाद का और पंजाब किंग्स का मैच था, एक सौ सत्तावन पे आठ हुआ था और पंजाब किंग्स यहाँ पे 160 पे पाँच बना के इस मैच को चेज कर गई थी। अब बात करते हैं दिल्ली और मुंबई के मुकाबले में, तो एक सौ उनसठ रन बनाई थी दिल्ली और 160 रन बना के बीसवें ओवर के पहले ही बॉल पे मुंबई वाले चेज कर गए थे। अब इस वेन्यू का रिसेंट रिकॉर्ड देखा जाए तो काफ़ी ज़बरदस्त है। यहाँ पे रोहित शर्मा पैंसठ मैच में अठारह सौ चौवन रन बनाए हैं, जिसमें नाइन्टी फोर उनका हाईएस्ट है। तो यहाँ पे रोहित शर्मा आपको अच्छे खासे रन बनाते हुए दिखेंगे। उसके बाद बात करते हैं उमेश यादव, यहाँ पे दस मैच में पंद्रह विकेट ले चुके हैं और जोफ्रा आर्चर अपने दो मैच में यहाँ पे पाँच विकेट ले चुके हैं। तो जोफ्रा आर्चर अगर अवेलेबल होते हैं तो काफ़ी बेहतर पिक हो सकते हैं आप सभी के लिए। उसके बाद बात करें यहाँ पे रोहित शर्मा का केकेआर के खिलाफ जो रिकॉर्ड है काफ़ी ज़बरदस्त है। तीस मैच में एक हज़ार दस रन बनाए हैं, जिसमें से हाईएस्ट एक सौ नौ है रोहित शर्मा का केकेआर के खिलाफ। वही सूर्य कुमार यादव का भी केकेआर के खिलाफ काफ़ी ज़बरदस्त रिकॉर्ड है, नौ मैच में तीन सौ सैंतीस रन बनाए हैं, उनसठ हाईएस्ट है। सूर्य कुमार यादव अभी तक यहाँ पे अपना जो नंबर का दहाई में भी नहीं पहुँचे हैं स्कोर के, तो देखते हैं आज के मैच में क्या करते हैं। वेंकटेश अय्यर कुछ अच्छे फॉर्म में आ गए हैं। अगर मुंबई के खिलाफ देखा जाए इनका रिकॉर्ड तो तिरपन, पचास और फोर्टी थ्री है। रोहित शर्मा को उमेश यादव ने लास्ट सत्रह बॉल में तीन बार आउट किया है, तो उमेश यादव रोहित शर्मा के लिए काफ़ी खतरा बन सकते हैं। अब बात करते हैं मुंबई और केकेआर के प्लेयर बैटल के बारे में, तो यहाँ पे रोहित शर्मा को टीम सऊदी ने चार बार डिसमिस किया है, तो वही उमेश यादव ने तीन बार किया है। ईशान किशन को यहाँ पे वैभव अरोड़ा एक बार आउट किया है, सुनील नारायण ने एक बार आउट किया है, सूर्य कुमार यादव को रसल दो बार आउट किया, उमेश यादव ने एक बार आउट किया है। वही तिलक वर्मा को रसल एक बार आउट कर चुके हैं और यहाँ पे टिम डेविड को शार्दुल ठाकुर ने एक बार आउट किया है। कैमरन ग्रीन को यहाँ पे अभी तक कैमरन ग्रीन जो है आ, खेलते हुए नहीं दिखे हैं तो उनको अभी तक कोई आउट नहीं किया है। और कुमार कार्तिकेय ने वेंकटेश अय्यर को एक बार आउट कर चुके हैं। नीतीश राणा को जोफ्रा आर्चर ने दो बार और यहाँ पे मुलानी ने एक बार आउट किया है। वही रिंकू सिंह को जो यहाँ पे रिंकू सिंह जो है अभी तक आउट नहीं किया गया है किसी खिलाड़ी के द्वारा मुंबई के। वही आंद्रे रसेल को रिली मेरेडिथ ने एक बार आउट किया है। अब यहाँ पे रिसेंट रिकॉर्ड देखा जाए तो वेंकटेश अय्यर 43 बनाए थे, नीतीश राणा 43, रिंकू सिंह 23, रसल 9 बना के दो विकेट भी लिए थे। टीम सऊदी को एक विकेट, वरुण चक्रवर्ती को एक विकेट मिला था। वही जवाब में मुंबई इंडियंस से ईशान किशन 51 बनाए थे। और अगला मैच में देखा जाए सूर्य कुमार यादव 52, तिलक वर्मा 38 और वही यहाँ पे डेवाल्ड ब्रेविस 29 बनाए थे तो वेंकटेश अय्यर 50 नॉट आउट और उमेश यादव को एक विकेट, वरुण चक्रवर्ती को एक विकेट मिला था। रोहित शर्मा 33, ईशान किशन 14 बनाए थे, वेंकटेश अय्यर 53 और लकी फर्ग्यूसन दो विकेट लिए थे, सुनील नारायण को एक विकेट मिला था। एक मैच में सूर्य कुमार यादव छप्पन और रोहित शर्मा तैंतालीस, तो नीतीश राणा संतावन और आंद्रे रसल पाँच विकेट लिए थे और वरुण चक्रवर्ती ने एक विकेट लिए थे। तो इससे आपको ये पता चलता है कि आपको किन किन खिलाड़ी को अपने टीम में रखना है। सबसे बढ़िया पिक आपके लिए वेंकटेश अय्यर हो जाएंगे, उसके बाद अपने टीम में रखिएगा आप सूर्य कुमार यादव को, फिर नीतीश राणा को और फिर आप लोग रखिएगा ईशान किशन को और रोहित शर्मा को। ये सभी आपके लिए काफ़ी बेस्ट पिक हो सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे लास्ट के जो पांच मैच हुए हैं उसमें अगर देखा जाए तो मुंबई इंडियंस जो है तीन हारी है, दो जीती है, तो सेम के के आर भी तीन हारी है और दो जीती है। अब बात करते हैं यहाँ पे आगे के जो मुकाबले हैं उस हिसाब से किन किन खिलाड़ी को हम लोग रखेंगे अपने टीम में और कौन कौन हमारे लिए बेस्ट हो सकता है। तो जो मैंने यहाँ पे डिटेल बताया उसमें अगर देखा जाए तो ईशान किशन ओपन करने के लिए आते हैं, काफ़ी बेहतर पिक हो जाएंगे। और यहाँ पे गुरबाज जो है वो भी ओपन करने के लिए आते हैं कोलकाता के तरफ से, तो वो दोनों आप दोनों विकेट कीपर आपके लिए बहुत बेस्ट है। नारायण जगदीशन का देखा जाए तो पिछला मैच में इन्होंने बनाया था थर्टी सिक्स रन और उससे पहले जो मुकाबले हुए थे उसमें उन्होंने मात्र बनाए थे छः रन। तो नारायण जगदीशन को आप लोग चाहो तो लीव करके भी जा सकते हो, हालांकि वन डाउन या सेकेंड डाउन आ सकते हैं खेलने के लिए, जैसा मैच का सिचुएशन होगा। तो नारायण जगदीशन को आप लोग चाहो तो लीव कर सकते हो, लेकिन ग्रैंड लीग में इनको लीव मत कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए दो सेफ कैप्टन आपको हो जाएंगे ईशान किशन और गुरबाज यहाँ पे। अब बात करते हैं यहाँ पे बैट्समैन में, तो बैट्समैन में आप रोहित शर्मा को रखिएगा, रिंकू सिंह को रखिएगा, रिंकू सिंह बोल रहा हूँ मैं, यहाँ पे रखिएगा आप नीतीश राणा को और आप सूर्य कुमार यादव पे चांस ले सकते हो, अदरवाइज़ आप रख लीजिएगा तिलक वर्मा को। तिलक वर्मा काफ़ी अच्छे फॉर्म में है। और फिर यहाँ पे आप वेंकटेश अय्यर को रखिएगा, बैलेंस पिच होने वाला है, यहाँ पे रन अच्छे बनेंगे और यहाँ पे विकेट भी पेसेस लेंगे। और स्पिनर्स को कुछ खास मदद मिलेगा नहीं, हालांकि स्पिनर्स भी अच्छे विकेट ले सकते हैं। अगर सुनील नारायण को आप देखें तो सुनील नारायण काफ़ी अच्छा कर सकते हैं और वेंकटेश अय्यर बॉलिंग तो नहीं कर रहे हैं लेकिन बैटिंग से काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। और वहाँ पे वरुण चक्रवर्ती जो है उनको एक दो विकेट मिल सकता है, तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रखिएगा।
रिंकू सिंह को आप लोग रख सकते हो अपने टीम में। रिंकू सिंह का पिछला मैच देखा जाए तीन तो काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा है इनका। आरसीबी के खिलाफ इन्होंने 46, वही गुजरात के खिलाफ इन्होंने 48 बनाए थे जिसमें से पाँच छक्के ही शामिल थे। वही हैदराबाद के खिलाफ इन्होंने बनाए थे 58। तो इनको अपने टीम में आप लोग रख सकते हो। अदरवाइज चाहो तो अगर आपको मन ना हो तो आप लीव भी कर सकते हो या फिर आप इनको रख लीजिएगा। तो पाँच दो सात बैट्समैन आपके हो गए। बात करते हैं ऑलराउंडर की, तो ऑलराउंडर में आपके आ जाते हैं सुनील नारायण, आंद्रे रसल और कैमरन ग्रीन, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे आते हो तो बॉलिंग के ऑप्शन आपके पास एक ही बचते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर देखो आप लोग तो बॉलिंग के लिए ऑलरेडी हम लोगों ने कितने खिलाड़ी को ले लिया मैं आपको बता देता हूँ। रसल बॉलिंग करेंगे, नारायण बॉलिंग करेंगे और कैमरन ग्रीन जो है बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। तो ये तीन बॉलर ऑलरेडी हो गए हैं हमारे टीम में। तो अगर आप चाहो तो बैट्समैन किसी को कम करना चाहते हो तो कम करके यहाँ से एक मान लो कि अगर आपको वेंकटेश अय्यर को छोड़ना है तो आप इनको छोड़ के यहाँ पे ये कर सकते हो, या फिर वेंकटेश अय्यर का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है तो आप रिंकू सिंह को छोड़ के कर सकते हो, या फिर कोई एक विकेट कीपर के साथ जा सकते हो। तो ऐसे करके अगर आप टीम बनाओगे तो आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छे मौके मिल जाएंगे। लाइक मान लो कि मैं यहाँ पे दो आपको बॉलिंग ऑप्शन बता देता हूँ, इनके अलावा जो बेहतर हो सकते हैं। सबसे पहले तो पीयूष चावला काफ़ी अच्छे हो जाएंगे आपको। अगर आप पीयूष चावला के साथ नहीं जाना चाहते हो तो फिर दो ऑप्शन काफ़ी ज़बरदस्त हैं आपके पास। सबसे पहला आप लोग रखिएगा वेरेंड्रफ को और दूसरा रखिएगा यहाँ पे रिली मेरेडिथ को। ये दोनों काफ़ी ज़बरदस्त हो जाएंगे। अदरवाइज़ आप लोग चाहते हो एक ही बॉलर के साथ जाना यहाँ पे तो आप रख लीजिएगा बेरेंड्रफ को और यहाँ पे आप लोग सूर्य कुमार यादव या रिंकू सिंह को अपनी टीम में रख लीजिएगा। सूर्य कुमार यादव फिर से अपने होम ग्राउंड पे गए हैं तो हो सकता है काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड बनाए। और नीतीश राणा पहले मुंबई के लिए खेलते थे और सूर्य कुमार यादव पहले KKR के लिए खेलते थे। दोनों एक दूसरे की कड़ी को जानते हैं। और यहाँ पे नीतीश राणा का भी होम ग्राउंड रह चुका है वानखेड़े और अभी सूर्य कुमार यादव का है, तो दोनों का काफ़ी अच्छा वहाँ पे ये हो सकता है, दोनों काफ़ी अच्छे स्कोर कर सकते हैं। अब बात करते हैं कैप्टन वीसी के लिए कौन सा आपके लिए बेस्ट होगा। तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आपके लिए बहुत सारे ऑप्शन है कैप्टन वीसी के लिए। अगर स्मॉल लीग के लिए आप देखो तो सबसे पहले आपके रोहित शर्मा हो जाते हैं। यहाँ पे रोहित शर्मा हो जाएंगे, तिलक वर्मा को रख सकते हो, रसल को रख सकते हो और सुनील नारायण को रख सकते हो। तो ये काफ़ी बेहतर आपके लिए कैप्टन वीसी के पिक हो जाएंगे। उसके बाद अगर देखा जाए यहाँ पे ग्रैंड लीग के लिए अगर आप टीम बनाना चाहते हो तो ग्रैंड लीग की टीम में अपने बस रखिएगा। आप किनको किनको मैं बता देता हूँ, साधु ठाकुर को रख लीजिएगा, नारायण जगदीशन को रख लीजिएगा, टिम डेविड को रखिएगा और सूर्य कुमार यादव को रखिएगा। ये चार काफ़ी ज़बरदस्त आपके लिए ग्रैंड लीग के जो है पिक्स हो सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे मैं बात करूँ कि कौन-कौन से बेहतर हो सकते हैं आपके ग्रैंड लीग के लिए जो कैप्टन वीसी है उसके लिए, तो आप ईशान किशन को बना सकते हो, रिंकू सिंह को बना सकते हो, नीतीश राणा को बना सकते हो और कैमरन ग्रीन को बना सकते हो। तो ये काफ़ी ज़बरदस्त पिक हो सकते हैं आपके लिए, आप चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हो। और भी जो डाउट्स होंगे और भी जो ये होंगे वो हम लोग क्लियर कर लेंगे। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा, अदरवाइज़ हम लोग लाइव आएंगे तो फिर वहाँ पे सारा डिस्कस हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ जो भी मैंने बताया आप लोगों को अच्छे समझ में आ गया होगा। इसलिए कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता है नए वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।